Dear Viewer Mathematics Series में आप सभी लोगों का स्वागत है और हम discuss कर रहे हैं यहाँ पे differential equation को अगर चैनल पे आप पहली बार हो तो यह सारे perform है जहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं यह जो question है आपका GSECL का previous year का solution हम discuss कर रहे हैं अल्रेडी किया हुआ है second question भी हमने discuss किया fourth भी discuss कर लिया है fifth भी discuss कर लिया हमने आज हमारा discussion होने वाला है question number six का अब कुछ लोगों को इस question में doubt हो रहा था क्योंकि इससे पहले जब मैं discuss किया था बाकि सारे questions को तो वहाँ पे आपको यह question मैंने दिखाया था तो कुछ लोगों का answer नहीं आ रहा था उसका region हो सकता है यह रहा हो कि यहाँ पे plus लिखा हुआ था इससे पहले मैंने जब मैं इसको solve करा था तो मैंने देखा कि यह by mistake हुआ है यहाँ पे plus sign नहीं minus sign है अब यह question बहुत ही आसान हो जाता है confusing नहीं रहेगा hopes हो कि आप सभी लोग इसको कर पाऊगे एक आसान सा question ने दिया गया है partial differential equation for general solution general solution यह differential equation का assume किया जा रहा है कि यह होता है ठीक है यह इसका general solution हो गया तो यहाँ पे आपको k की value पूछा जा रहा है constant है उसकी value पूछा जा रहा है तो यहाँ पे जो हमारे पास function है यह basically इस equation को satisfy करेगा तो इस equation में बस आपको substitute कर देना है क्या क्या जहां पे चीजे है d2z by dx square आपको find out कर लेना है d2z by dxdy यह दोनों find out कर लेना है और इसको equate कर देना है आपको e to the power x plus 2y से very simple is that तो कर देते हैं एक बार सबसे पहले हम लोग find out कर लेते हैं d2z ठीक है मैं partial के term में लिखूंगा तो आपको कोई problem वाली बात नहीं है अब d लिखो या फिर डेल्टा लिखो वो कोई problem नहीं partial differential equation है ठीक है तो क्या हो जाएगा that is dz by dx ठीक है किसका हम लोग कर रहे है यह जो z आपको न जारा रहे है इसका first partial differentiation कर रहे है with respect to x तो यह तो y का function है तो यह तो 0 हो जाएगा ठीक ह यह x और y दोनों का function है तो इसका differential क्या आजाएगा पहले तो आजाएगा g dash in bracket y plus x multiplication में इसका आप करते हो तो y का तो कुछ होगा नहीं x का 1 हो जाएगा तो 1 यहाँ पर multiply में आप नहीं भी लिखोगे तो चलेगा ठीक है करने की ज़रूत है नहीं प्लस क्या हो जाएगा x के term कर रहे हो न आप तो e to the power x का क्या होता है differentiation e to the power x होता है ठीक है और यहाँ पर जब second time इसका आप करोगे तो again x का 1 होगा तो कोई change जाने वाला है नहीं यहाँ पर तो क्ये हो जाएगा that is e to the power x plus 2y होप सो कि यह चीज़े आपको समझ में आ रही ह होगी अब हमको क्या कर लेना यह तो हमारा है नहीं हमको तो second finder करना है directly भी हम कर सकते थे बढ़ ठीक है एक बार कर लेते हैं हो सकता है कुछ लोग का थोड़ा सा differentiation week हो तो d2z divided by dx square again करते हैं इसको हम क्या कर रहे हैं differentiate कर रहे हैं पार्शली अगें किस के term में कर रहे हैं x के term e to the power x plus 2y यह हमारे पास equation number 1 आ गया second के लिए का करना है इस वाले को एक बार y के term में differentiate करना है तो क्या हो जाएगा del 2z divided by del x dy is equal to अब इसको y के term में करना है ठीक है तो g जो है आपका function है किसका किसका function यह y का भी x का है तो first differentiation क्या हो जाएगा that is y plus x और again इसका multiplication में करोगे तो y का again 1 होगा 1 का multiply कर लो कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं x का तो 0 हो जाएगा plus अब यहाँ पे थोड़ा सा change होगा क्या change होगा पहले तो यह जो k है रहने वाला है e to the power x का e to the power x होगता e to the power x plus 2y ठीक है इस पूरे quantity को आप ए quantity मान सकते हो कोई problem वाली बात नहीं है ठीक है फ अब यह जो दोनों value है यहाँ पे substitute कर देते हैं और इसको equate कर देते हैं इसके साथ very simply that value आ जाएगे आपको क्या करना भाई पहले value लिख देना है g double dash y plus x plus k e to the power x plus 2y minus sign के साथ देखो यहाँ पे minus है तो minus sign के साथ यह value लिख लेना है g double dash y plus x minus 2k e to the power x plus 2y ठीक है यह देखो cancel out हो गया is equal to क्या आमको लिखना है इसके साथ तो equate करना आ है यह total किसके equal to है e to the power x plus 2y की equal है ठीक है अब यह जो है plus है यह minus है तो यह क्या होजाएगा minus k यह दोनों same to quantity है ना यार तो minus k होजाएगा यहाँ पे very simple is that e to the power x plus 2y is equal to क्या होगा आपका हो जाएगा e to the power x plus 2y ये दोनों अभी equal ही नजार आ रहा है पर k की value क्या होगी तो ये दोनों equal नजार आएगे क्योंकि ये quantity तो same है इस quantity में कोई change तो है नहीं जब ये quantity same है that means कि यहाँ पर k is equal to क्या होना चाहिए अब यहाँ पर question number seven है बहुत ही आसान सा question है इसको आपको एक बार खुद से attempt करना है नहीं होगा या होगा जो भी matter हो मैं इसको next video में करा दूँगा तो चलिए this is the end of this video thank you so much for watching this मिलेंगे next video में तब तक के लिए all the best good luck